pm modi ने अपनी saubhagya योजना लॉन्च कर दी है। इस योजना का मकसद हर घर तक बिजली पहुंचाना है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जन्म शताब्दी के मौके पर लॉन्च की गई इस योजना के तहत मार्च 2019 तक देश के हर घर तक बिजली पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है। यानी अगले करीब 1.5 साल में पूरा देश बिजली से जगमगा उठेगा। तो आइए जानते हैं कि आखिर पीएम की इस saubhagya योजना की 10 बड़ी बातें क्या क्या हैं। नंबर 1, saubhagya योजना का बजट करीब 16,320 करोड़ का होगा। इससे करीब 2 से 2.5 करोड़ लोगों को फायदा होगा। नंबर 2, इस योजना के तहत मार्च 2019 तक हर घर में 24 घंटे बिजली पहुंचाने का टारगेट है। नंबर 3, योजना के तहत ट्रांसफार्मर, मीटर और तार जैसे उपकरण पर सब्सिडी दी जाएगी। वहीं गरीबों को मुफ्त में बिजली दी जाएगी। नंबर 4, मुफ्त कनेक्शन के लिए जरूरतमंद लोगों की पहचान 2011 की जनगणना के आधार पर की जाएगी। जिनका नाम लिस्ट में शामिल नहीं है उन्हें 500 रुपए से लेकर कनेक्शन दिया जाएगा। इस रकम की वसूली 10 किश्तों में की जाएगी। नंबर 5, उन इलाकों में जहां बिजली नहीं पहुंच पाएगी वहां 200 से 300 VP solar power pack दिया जाएगा। इसके साथ ही 5 LED bulb, एक DC fan, एक पावर प्लग भी दिया जाएगा। नंबर 6, ग्रामीण इलाकों के घरों तक बिजली पहुंचाने पर करीब 14,025 करोड़ रुपए खर्च होंगे, जबकि शहरी इलाकों पर करीब 2,295 करोड़ रुपए खर्च होंगे। नंबर 7, इस योजना को केंद्र और राज्य सरकार मिलकर लागू करेंगी। केंद्र करीब 60% रकम खर्च करेगी, वहीं 10% रकम राज्य सरकार को खर्च करना होगा, जबकि 30% रकम बैंक से कर्ज लिया जाएगा। नंबर 8, साल के अंत तक करीब 20,000 मेगावाट बिजली वायु ऊर्जा से और 20,000 मेगावाट बिजली सौर ऊर्जा से बनाने का लक्ष्य रखा गया है। नंबर 9, हर घर बिजली पहुंचाने के लिए सरकार मोबाइल ऐप का सहारा लेगी। इस ऐप के जरिए सरकार तमाम जानकारियां जुटाएगी। और नंबर 10, इस योजना से जहां केरोसिन का विकल्प मिलेगा, वहीं इससे शैक्षणिक सेवा भी बेहतर होगी। साथ ही इससे रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। India news viral की रिपोर्ट।